Hello guys, welcome back to my YouTube channel Shivam Rex. तो एक और लॉन्ग आंसर लेकर आ गए हैं। बीए पार्ट थर्ड के नोट्स स्टार्ट हो गए हैं आज से चैनल पर डलने। काफ़ी दिन हो गए, दस पंद्रह दिन हो गए थे तो मैं वीडियो नहीं बना पाया, थोड़ा व्यस्त था। तो आपसे वीडियो आए करेगी आपके एक दो दिन में, क्योंकि आपको पता है नोट्स बनाने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आपका बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है मुझे, ऐसे ही अपना सपोर्ट करते रहें। जिस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ, हम उस पर आपके लिए ज़रूर वीडियो अपलोड करेंगे। तो आज का वीडियो है बहुत ही ज़्यादा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट जो लॉन्ग आंसर है Renaissance पुनः जागरण पर ये लॉन्ग आंसर है। तो इसे मैं दो पार्ट में बनाऊंगा क्योंकि एक पार्ट में काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो इसके दो पार्ट आएंगे। तो पहला पार्ट लेकर मैं आया हूं आपके सामने आज। तो स्टार्ट करते हैं। What do you understand by Renaissance और या describe the influence of Renaissance on English literature. अंग्रेजी साहित्य पर पुनः जागरण मतलब Renaissance का क्या प्रभाव पड़ा, आज के वीडियो में हम बताएंगे आपको। तो इंट्रोडक्शन, इन Renaissance पुनः जागरण में the world art and literature, जो कला थी और साहित्य, वर डायरेक्टली, पूरी तरह से directly connected to French literature, French literature से ये जुड़े हुए थे। The main purpose, जो मेन उद्देश्य था Renaissance का, was to remove darkness from medieval area of the world. मतलब संसार का जो मध्यकालीन जो एरिया था उस ए युग में से डार्कनेस, अंधकार को हटाना था हमेशा हमेशा के लिए। And to carry brightness into society, और समाज में चमकीला लाना था, मतलब प्रकाश लाना था समाज में। And the main instance was also the Renaissance to convert the darkness into light. जो मेन उद्देश्य जो था Renaissance का, वो डार्कनेस जो अंधेरा था उसे प्रकाश में बदलना था। It was an open revolt, ये खुला विद्रोह था अगेंस्ट द प्रिंसिपल, सिद्धांतों के बीच, ट्रेडिशन, परंपराओं के बीच, ऑफ the church, जो चर्च की थी, एंड नैरो माइंडेड, जो संकीर्ण विचार थे, ऑफ यूरोप, यूरोप के। The era of art and literature, art और लिटरेचर का जो युग था, was the period of female metaphysical. इसमें क्या हुआ था, जो फीमेल थी उसकी सुंदरता के प्रति मतलब विचार व्यक्त किए थे, इस तरह का ये युग था। And description of nature's beauty, और प्रकृति की सुंदरता को दिखाया गया था। एंड लिटरेचर गुडनेस, और साहित्य के अच्छाई को दिखाया गया था। रियली, वास्तव में, it was the area of new thought, ये नए विचारों का युग था। After the passing a long time into darkness of medieval area, मतलब काफ़ी समय से जो अंधे प्रकाश अंधकार था, मिडिएवल जो मध्यकालीन युग का जो अंधकार था, उसे हटाते हुए नए विचार व्यक्त किए गए हैं Renaissance में। एक्चुअली, वास्तव में, It was the era of extremely brightness, अत्यधिक सुंदरता का एरिया था, एंड इंटेलिजेंसी, बुद्धिमत्ता दिखाई थी इसमें। आगे चलते हैं, humanism. Humanism, the Renaissance has been describe in ancient Greek ethics, जो ग्रीक इथिक्स में इसे डिस्क्राइब किया गया था लैटिन लैंग्वेज में, विच क्लैरिफाई, जिसने क्लैरिफाई किया था, साफ किया था, निश्चित किया था the rebirth of knowledge. Actually जो Renaissance का मतलब था ना, वो रीबर्थ ऑफ नॉलेज मतलब ज्ञान का पुनर्जन्म हुआ था। विच बिगन, जो बिगन हुआ इन फिफ्टींथ सेंचुरी, सेंचुरी की स्पेलिंग ठीक कर लेना guys, C E N T U R Y. And after this, इसके बाद the influence of Renaissance, Renaissance का जो प्रभाव था सेपरेट, अलग हो गया, थ्रू आउट पूरी तरह से, इन the ह्यूल यूरोप, पूरे यूरोप में फैल गया था। It was the period of art, ये एक कला का युग था, एंड लिटरेचर, लिटरेचर का युग था। द इन दिस पीरियड, इस पीरियड में there is something profound, there is something मतलब कुछ गंभीर था, दैट वी फाइंड, जो हमने पाया, ए न्यू फिलोसफिक, एक नए दार्शनिक एटीट्यूड, दृष्टिकोण में, विद द एंशिएंट लिटरेचर, और प्राचीन साहित्य में। There was thoroughly opposite to the medieval, जो पूरी तरह से मिडियवलिज्म के अपोजिट में था, विरोध में था। आगे इम्प्लीकेशन, इम्प्लीकेशन माने होता है उलझाव, जो उलझन थी किसकी, Renaissance की इन इंग्लैंड। इंग्लैंड में जो उलझन थी Renaissance की, पुनर्जागरण की, वो क्या थी? The due to Renaissance, Renaissance के कारण ए लॉट ऑफ इम्प्लीकेशन, बहुत से उल, उलझाव, उल, उलझने वर सीम महसूस की गई इन द Renaissance, Renaissance में इन इंग्लैंड, इंग्लैंड में। द डिस्क्रिप्शन ऑफ दोज, उनका जो डिस्क्रिप्शन है आर बिलो, निम्नलिखित है। सबसे पहले हुई थी death, death of medieval, medieval की स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई स्टूडेंट, आप ठीक कर लेना, M E D I E V A L, medieval scholasticism, scholasticism, the death of medieval scholasticism. This era, ये जो ईरा था, एक्सप्रेस, एक्सप्रेस की स्पेलिंग थोड़ी रॉन्ग, ठीक कर लेना, E X P R E double S, express the thought. इस ईरा ने एक्सप्रेस किया थॉट्स को ऑफ रियलिटी, वास्तविकता के, in the matter of rebirth. Rebirth मतलब बार बार मैं आपको ये बता रहा हूँ, आर्ट, उसका आर्ट का एंड लिटरेचर का रीबर्थ हुआ था। जो पहले से आर्ट और लिटरेचर चल रही थी उसका दोबारा से Renaissance में रीबर्थ हुआ, पुनः जागरण हुआ। इट वाज क्लियरली, ये पूरी तरह से मीनिंग था, इसका मीनिंग था, अर्थ था, that the death of medieval scholasticism happened who had keen on society, जो सोसाइटी पर कीन नजर थी, मतलब गंभीर निगाह रख रखी थी, एंड ह्यूमन थॉट, मानव के विचारों पर, फॉर ए लॉन्ग टाइम, लंबे समय से। आगे Emphasize on the individual and present life. Emphasize मतलब जोर दिया गया, किस पर जोर दिया गया? इंडिविजुअल, आध्यात्मिकता पर, एंड प्रेजेंट वर्तमान की लाइफ पर। आर्ट एंड लिटरेचर जो कला और साहित्य थे, है बाउंडेड, बाउंडेड मतलब क्या हुआ, घिरे हुए थे। कहाँ से घिरे हुए थे? राइजिंग एक्टिविटी, उभरती हुई क्रियाकलापों से, ऑफ साइंटिफिक वैज्ञानिक सेंसेस, वैज्ञानिकता के मतलब वैज्ञानिकता के कोई मामले थे। Due to it, it was इस वजह से the pupil could not think, लोग सोच नहीं सके प्रॉपरली पूरी तरीके से, अबाउट their concentration अपने ध्यान के बारे में ध्यान नहीं लगा सके। This era, ये जो एरा था, बाउंडेड घिरा हुआ था, फीलिंग ऑफ ह्यूमन बींग्स मानवता की भावनाओं से घिरा हुआ था। The birth of modern world, modern world का बर्थ हुआ। तो आर्ट एंड लिटरेचर, कला और साहित्य जो थे, have profound, पूरी तरह से प्रोफाउंड थे, मतलब गंभीर थे। The ended ashes of past, मतलब पास्ट की जो, पास्ट की जो वो थी राख, एशेस मतलब राख होता है, मतलब पास्ट की जो बातें थे उनसे घिरे हुए थे। आर्ट और कला जो रीबर्थ जब हुआ लिटरे उसका Renaissance का, तो इन्हें बहुत ही कुछ चेंज किया गया। इल हैपनिंग मतलब बुरे प्रभाव थे इन द पास्ट, पास्ट में there would be rebirth of modern era, modern era का रीबर्थ हुआ। It was the invention of modern, modern का इन्वेंशन हुआ, मतलब क्या हुआ, एक तरह से वो हुआ, आविष्कार हुआ। Wood and modern man, modern man बनाया गया। This period was again, इस पूरी तरह से विरोध में था रिलीजियस धार्मिकता के एंड आर्ट कला के, होली पूरी तरीके से। That era, ये जो एरा था, वाज होली पूरी तरह से फील्ड भरा हुआ था विद रिलीजियस फैनाटिसिज्म, मतलब धार्मिक विचारों से भरा हुआ था। चैलेंज टू अथॉरिटीज, अथॉरिटीज को चैलेंज किया गया। अथॉरिटीज का मतलब ये होता है जो बड़े-बड़े अधिकारी होते हैं, प्राधिकारी होते हैं, उन्हें चैलेंज किया गया। The renaissance of art and literature, art और लिटरेचर का जो पुनर्जागरण था, वाज चैलेंजिंग, पूरी तरह से चैलेंज कर रहा था एरा को ऑफ अथॉरिटीज। अथॉरिटीज के मतलब बड़े-बड़े अधिकारी के जो अधिकारी थे, प्राधिकारी थे, उन्हें चैलेंज कर रहा था, चैलेंज दे रहा था। This renaissance, ये पुनर्जागरण इंडिकेट बताता है, संकेत करता है टूवर्ड्स the changing attitude, मतलब चेंजिंग मेथड को। मतलब इस Renaissance ने क्या किया, एटीट्यूड जो था किसका, Renaissance का, पूरी तरह से उस आर्ट और लिटरेचर के जो एटीट्यूड था उसकी ओर, अ, मतलब इंडिकेट किया। This era, इस एरा ने, युग ने रिफ्लेक्ट प्रकाश प्रभावित किया, प्रकाशित किया, हुली पूरी तरह से ऑल स्ट्रीम्स सब धाराओं को, मतलब हर क्षेत्र को प्रभावित किया Renaissance ने। तो कहने का मतलब मेरा ये है, पार्ट वन यहाँ पर, अ, कंप्लीट हो गया है। नहीं नहीं सॉरी सॉरी, अभी चल रहा है, चल रहा है। तो इसका जो वो फिफ्थ है, imitation of Greece and Latin scholars.
इमिटेशन का मतलब होता है जो नकल होती है, ग्रीस की और लैटिन के जो स्कॉलर थे उसकी नकल जरूर है इसमें रीबर्थ में। इन दिस इरा, इस एरा में द प्यूपिल, जो प्यूपिल थे, इमिटेटेड नकल की, द स्कॉलर विद्वानों की, of Greek and Latin, Greek और लैटिन के जो विद्वान थे उनकी नकल की। एट द टाइम, उस समय पर, there was the indication, indication मिला एक, इंडिकेशन का मतलब होता है संकेत मिला एक, और ब्यूटी सुंदरता का, एंड सेंसिबल समझदारी का, डायरेक्टली पूरी तरह से, फॉर that जिसके लिए कंटेम्पोरेरी लिटरेचर जो समकालीन हमारा साहित्य था, मैन ने फॉलोड किया, उन्होंने मतलब समकालीन जो विद्वान थे उन्होंने फॉलो किया द वे को of Greek and Latin scholar, Latin और ग्रीक के जो स्कॉलर थे उनके जो तरीका था उसे फॉलो किया। व्हेन जब दे अडॉप्ट उन्होंने अपनाया, देम उनको, the condition become normal itself, अपने आप कंडीशन नॉर्मल हो गई। द Renaissance जो पुनर्जागरण था, इम्प्लाइज, इम्प्लाइज मतलब सूचित किया, न्यू ह्यूमनिज्म मतलब नए मानवतावाद को उसने इम्प्लाइज किया, बताया, इंडिकेट किया। इन इट इसमें द रिजल्ट फाउंड जो परिणाम था पाया गया, एज क्लियर पूरी तरह से स्पष्ट था, इंडिकेशन, इंडिकेशन मतलब संकेत था, ऑफ ह्यूमनिज्म मानवतावाद का, टुवर्ड्स द Renaissance, Renaissance की ओर, स्पेशली पूरी तरह से इट वाज द Renaissance, ये Renaissance था, Renaissance मतलब पुनर्जागरण था, अगेंस्ट द ह्यूमनिज्म, ह्यूमनिज्म के बीच ये जो मतलब पुनर्जागरण हुआ था ह्यूमनिज्म के अगेंस्ट में था। ह्यूमनिज्म ने क्लैरिफाई किया था, मानवतावाद ने स्पष्ट किया था ह्यूमन नेचर, मानव की नेचर को थ्रोली पूरी तरह से, एज जैसे इट वाज हाईली इम्प्लाइड पूरी तरह से इम्प्लाइड हो गई, सूचित किया इसने, देन दैट ऑफ एनीथिंग किसी और चीज के अलावा, मतलब इसमें हाईली पूरी तरह से मैन की नेचर को एनालिसिस किया गया। ह्यूमनिज्म जो मानवतावाद था, स्ट्रगल उसने संघर्ष किया, वाज डायरेक्टली, डायरेक्टली तरह से टूवर्ड दोज इम्प्लीकेशन, उन इम्प्लीकेशन उनने क्रियाकलापों के बीच, विच वर अगेंस्ट जो पूरी तरह से विरोध में थी, फिलोसफी दार्शनिकता के, एंड साइकोलॉजी मानवता के, मतलब, अ, मानवता के, हाँ। अकॉर्डिंग टू ह्यूमनिज्म, ह्यूमनिज्म के अनुसार इमेजिनेशन जो हमारी कल्पना होती है, आर कंपलसरी पूरी तरह से अनिवार्य होती हैं, रियल क्वालिटी ऑफ एक्सपीरियंस जो रियल क्वालिटी होती है, जो रियल अनुभव होता है, गुण होता है, डज नॉट नेचुरल प्राकृतिक नहीं होता है, but it is full of politic politics polites ये राजनीति से भरा होता है। देयर इज क्लियर इम्प्लीमेंट्स ये पूरी तरह से क्रियाकलाप होता है, स्पष्ट क्रियाकलाप है, बिटवीन ह्यूमन बींग्स मानवता के बीच, एंड नेचर प्रकृति के बीच। तो इसी के साथ हमारा पार्ट वन ये यहाँ पर कंप्लीट होता है।